नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज पचौरी। आज हम बात करेंगे उस विषय पर जिस पर पूरा देश बात कर रहा है। संसद ठप पड़ी हुई है तीन हफ्ते से और भ्रष्टाचार के मामलों में सबसे बड़ा सरगना अगर नंबर वन कोई उभरा है तो वो उभरा है 2G scam, जो कि टेलीकॉम घोटाले के नाम से भी जाना जाता है। तो ये 2G scam क्या है, क्यों है और इसका क्या होगा और क्या ये स्कैम है या नहीं है, इस पर बात करने के लिए हमने आज तीन विशेषज्ञों को यहाँ पर बुलाया है अपने स्टूडियो में। और वो इसलिए कि इस स्कैम के बारे में जो भी आरोप प्रत्यारोप हो रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं स्पेशल इंटरेस्ट यानी कि हित जो हैं विशेष वो जुड़े हुए हैं और बहस जो है वो एक ऑब्जेक्टिव निष्पक्ष नहीं हो पा रही है। PP Rao साहब हमारे साथ में हैं, Supreme Court के वरिष्ठ वकील हैं और सरकारी तमाम जो महकमे हैं उनकी भी वकालत कर चुके हैं। Paranjoy Guha Thakurta हमारे साथ में हैं, जो कि आर्थिक मामलों के विशेषज्ञ लेखक हैं और साथ ही 2G scam घोटाले में जो स्पेशल लीव पिटिशन जो पीआईएल जो दायर किया गया है Supreme Court में, उसमें एक नाम आपका भी है। और मुंबई से हमारे साथ में आए हैं Rajesh Tiwari. Rajesh Tiwari सीईओ और MD हैं Nextt टेक्नोलॉजी कंपनी के कंसल्टेंट्स के, लेकिन ये एमटीएनएल जो हिंदुस्तान में महानगर टेलीफोन निगम है उसकी स्थापना में इनका हाथ था, क्योंकि तब ये ओएसडी थे एमटीएनएल के सीएमडी के। उसके बाद में आप टेलीकॉम मिनिस्टर और आईएनबी मिनिस्टर के ओएसडी रह चुके हैं, साथ ही डायरेक्टर रह चुके हैं एक भारतीय पीएसयू के, और सबसे अहम बात जो है रिलायंस इन्फोकॉम के आप डायरेक्टर रह चुके हैं, जिसका नाम बार बार इस मामले में उछल रहा है। सबसे पहले Paranjoy, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि पिछले 10 साल के अंतर्गत हमारे मुल्क में टेलीकॉम सेक्टर में हुआ क्या है। ये मोटी बात है, जल्दी से मैं आपको दिखा दूं। ये कहानी टेलीकॉम सेक्टर की है और इसमें आप देख सकते हैं कि 2004 में किस तरह से एक दशमलव पाँच पाँच से जो टेली डेंसिटी है रूरल एरियाज़ की बढ़ के 26 हो गई 2010 में, और देश की जो टेली डेंसिटी है छप्पन हो गई और अर्बन एरियाज़ की जो है 128 हो गई। ये विकास के आंकड़े हैं टेलीकॉम सेक्टर के। आगे बढ़ते हैं हम तो उसमें हम ये पाएंगे कि नेटवर्क की जो वृद्धि हुई है वो कहाँ से कहाँ तक हुई है। आप देख सकते हैं 2005 में जो नौ सौ तिरासी थी वो बढ़ के 5625 तक पहुंच गई, यानी पाँच गुने से भी ज़्यादा वृद्धि जो है नेटवर्क में हमारे मुल्क में हुई है। और प्राइवेट सेक्टर जो है वो जाहिर है उसमें ज़्यादा तेज़ी से वृद्धि हुई है, सिर्फ 300 से बढ़कर के चार हज़ार छः सौ तक पहुँच गया आंकड़ा। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि पंद्रह गुना के आसपास जो है वो उसमें वृद्धि हुई है सिर्फ छः साल के अंदर। आगे बढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि वायरलेस जो टेलीफोन 2002 में सिर्फ 14 फीसदी हुआ करता था, 15 फीसदी वो बढ़ के और पचासी फीसदी हुआ करता था वायरलाइन, ये बढ़ के 2010 के अगर हम आंकड़े देखते हैं इसके बाद में तो ये हमें मालूम पड़ेगा कि इसका बिल्कुल उल्टा हो गया कि इस समय वायरलेस फ़ोन जो जिसे हम मोबाइल फ़ोन कहते हैं राव साहब, 93 परसेंट हो गए हैं और वायर लाइन जो कि सरकार चलाती है वो सिर्फ छः फीसदी पूरे हमारे टेलीकॉम जगत के हैं। इसका मतलब प्राइवेट सेक्टर जो उसने काम किया है उसने ये वृद्धि की है। अब हम देखते हैं कि पैसा इसमें कितना इन्वॉल्व है, क्योंकि पैसे को लेकर हंगामा मचा हुआ है, हज़ारों करोड़ का वो है। अगर हम रेवेन्यूज उठा के देखते हैं अपनी टेलीकॉम इंडस्ट्री के, तो उसमें 2002 में 9 बिलियन डॉलर थे रेवेन्यूज और अब 2009 और 10 के जो एस्टिमेटेड आंकड़े हैं वो 43 बिलियन हैं। और अगर देखा जाए तो ये हमारी जो कुल जीडीपी है उसका कोई चार फीसदी के आसपास बनता है और ये सिर्फ रेवेन्यू है बड़ी कंपनियों का। इसमें अगर हम छोटे छोटे एसटीडी और ये सब पीसीओ वीसीओ सारा का सारा जोड़ दें, दुकानें जोड़ दें, तो ये छः फीसदी के आसपास हमारी जो जीडीपी है उसका हिस्सा इस समय टेलीकॉम सेक्टर से आ रहा है। अब देखते हैं कि कंपनियों को कितना फ़ायदा हुआ है। ये सारी कंपनियां जो सेंसेक्स में लिस्टेड हैं, टेलीकॉम कंपनीज ग्यारह कंपनी लिस्टेड हैं, उसमें आप देख सकते हैं कि आ, उनका जो मार्केट कैप था वो एक लाख छियालीस हज़ार करोड़ था अप्रैल 2006 में, और जो कि ये मंदी से पहले का आंकड़ा है, और दिसंबर 10 में ये दो लाख एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा हो गया है। तो ये कुल तस्वीर है पिछले 10 सालों में टेलीकॉम सेक्टर में इतनी बढ़ोतरी हुई है।